तो hey guys, welcome to our channel. मेरा नाम है प्रेम सिंह और आप देख रहे हैं Earning Planer. तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो के अंदर मैं आपको बताने वाला हूं कि आप खुद का एक पब्लिक Facebook Group किस तरीके से क्रिएट कर सकते हैं। फ्रेंड्स, फेसबुक के ऊपर आप दो तरीके से ग्रुप क्रिएट कर सकते हैं, एक होता है पब्लिक और एक होता है प्राइवेट। आप अगर जानना चाहते हैं कि फेसबुक के पब्लिक ग्रुप और फेसबुक के प्राइवेट ग्रुप के बीच में क्या डिफरेंस है, तो इसके ऊपर हमने ऑलरेडी वीडियो क्रिएट की हुई। आपको सिंपली क्या करना है, इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन के अंदर आपको फेसबुक से रिलेटेड, फेसबुक ग्रुप से रिलेटेड पूरी एक प्लेलिस्ट का लिंक मिल जाएगा। सिंपली वहां जाकर के आप उस प्लेलिस्ट के ऊपर उस वीडियो को देख सकते हैं। अदरवाइज ऊपर कॉर्नर के ऊपर आपको प्लेलिस्ट का लिंक मिल जाएगा, तो सिंपली वहां से भी आप प्लेलिस्ट को एक्सेस कर सकते हैं, वहां पर वीडियो को देख सकते हैं। तो यदि आप भी जानना चाहते हैं तो आपको सिंपली क्या करना है, इस वीडियो को बिना स्किप के कंप्लीटली देखना और इस वीडियो के नीचे एक सब्सक्राइब का बटन मिल जाएगा, तो सिंपली आपको उसके ऊपर क्लिक कर देना है, वीडियो को लाइक कर देना है। तो ज्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए हम करते हैं वीडियो को स्टार्ट। तो गाइस, यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने अपने डेमो फेसबुक अकाउंट को ओपन किया हुआ है, ठीक है। आप भी अपने फेसबुक अकाउंट को ओपन कर लेना, जिस भी फेसबुक अकाउंट से आप अपना फेसबुक का ग्रुप बनाना चाहते हैं। तो सिंपली आपको क्या करना, अपने फेसबुक अकाउंट के ऊपर आ जाना और उसके बाद यहाँ पर देखिए थ्री लाइंस का एक आइकन मिल जाएगा, तो सिंपली आपको इसके ऊपर क्लिक कर देना है। इसके ऊपर क्लिक कर देने के बाद में यहाँ पर देखिए ग्रुप्स के नाम से आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा, नहीं तो यहाँ आसपास में आप ढूंढ लीजिएगा, यहाँ पर आपको ग्रुप्स के नाम से एक ऑप्शन मिल जाएगा। जैसे आप इसके ऊपर क्लिक कर देते हो तो इसके ऊपर क्लिक करते से आपने जिन भी ग्रुप्स को ज्वाइन किए होंगे वो सभी की यहाँ पर इस तरीके से साइड बाय साइड लिस्ट आ जाएगी। तो आपको अगर खुद का ग्रुप बनाना है तो देखिए your groups के नाम से आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। इसके ऊपर क्लिक कर देने के बाद में यहाँ पर देखिए क्रिएट ग्रुप के नाम से मुझे ऑप्शन मिल चुका है। अगर आपको भी ऑप्शन मिल जाता है तो आप यहाँ पर क्लिक करके क्रिएट ग्रुप कर सकते हैं, या फिर इस वाले क्रिएट के ऊपर क्लिक करके आप खुद का एक टेलीग्राम का ग्रुप क्रिएट कर सकते हैं। अगर आपको ये ऑप्शन दिखाई ही नहीं दे रहे हैं तो ऊपर देखिए इस तरीके से आपको प्लस का एक आइकन मिल जाएगा, तो सिंपली आप इसके ऊपर भी क्लिक कर सकते हैं। और यहाँ पर देखिए एक ऑप्शन मिल जाएगा आपको क्रिएट अ ग्रुप, तो सिंपली आप इसके ऊपर क्लिक कर दीजिएगा। जैसे आप इसके ऊपर क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपसे पूछेगा नेम और प्राइवेसी, तो आपको सिंपली क्या करना है, अपने ग्रुप का जो भी नाम आप रखना चाहते हो वो यहाँ पर रख दीजिएगा। जैसे कि मैं रखना चाहता हूँ P A Y T M Paytm C A S H cash, ठीक है। तो यहाँ पर मैं अपना पेटीएम कैश अर्निंग ग्रुप के नाम से अपने फेसबुक का पब्लिक ग्रुप बनाना चाहता हूँ, तो सिंपली मैंने यहाँ पर नाम लिख लिया। अब बारी आती है यहाँ पर प्राइवेसी की, तो आपको सिंपली क्या करना है, इसके ऊपर चूज प्राइवेसी के ऊपर क्लिक करना है। और यहाँ पर देखिए आपको दो ऑप्शन मिलेंगे, पब्लिक और प्राइवेट। अगर आप पब्लिक ग्रुप बनाना चाहते हो तो इसके ऊपर क्लिक कर दीजिए, अगर आप प्राइवेट बनाना चाहते हो तो प्राइवेट के ऊपर क्लिक कर दीजिए। आज के इस वीडियो के अंदर मैं आपको पब्लिक से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन देना हूँ। अगर आपको प्राइवेट से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन चाहिए तो मैंने आपको बता ही दिया है, आपको मेरी प्लेलिस्ट मिल जाएगी फेसबुक ग्रुप से रिलेटेड, उस प्लेलिस्ट के ऊपर जाइए, वहाँ पर आपको वीडियो मिल जाएगी, तो आप वहाँ से वीडियो देख सकते हैं। तो यहाँ पर मैं सिंपली क्या करता हूँ, पब्लिक ग्रुप बनाना चाहता हूँ, इसके ऊपर मैं सिलेक्टेड रहने देता हूँ, डन के ऊपर मैं क्लिक कर देता हूँ और सिंपली यहाँ पर देखिए क्रिएट ग्रुप का एक ऑप्शन मिल जाएगा, तो सिंपली मैं इसके ऊपर क्लिक कर देता हूँ। जैसे मैं इसके ऊपर क्लिक करूंगा तो मेरा जो फेसबुक ग्रुप है पब्लिक वाला वो क्रिएट हो रहा है।
और जैसे यहाँ पर क्रिएट हो जाता है तो यहाँ पर देखिए आपसे बोलेगा कि आप जिन भी मेंबर्स को इन्वाइट करना चाहते हो यहाँ पर आप इन्वाइट कर लीजिए। तो आपके जितने भी फ्रेंड्स होंगे उन सभी की यहाँ पर लिस्ट आ जाएगी। आप सिंपली यहाँ पर इन्वाइट के ऊपर क्लिक कर करके उन सभी को यहाँ पर इन्वाइट कर सकते हो। आप चाहो तो पूरी यहाँ पर लिस्ट जितनी भी आ रही है ना सभी को एक साथ इन्वाइट कर सकते हो, ठीक है। इन्विटेशन सेंड कर देने के बाद में सिंपली आते कि नेक्स्ट का एक ऑप्शन मिल जाएगा, तो सिंपली आपको नेक्स्ट वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक कर देना है। और इसके ऊपर क्लिक कर देने के बाद में ये आपसे बोलेगा कि आपको जो बैनर है ना पीछे का जो बैकग्राउंड में आता है अपने फेसबुक ग्रुप्स के अंदर, आप उसको सेट कर लीजिए। तो यहाँ पर देख सकते हैं कवर फोटो उसको कहते हैं बैकग्राउंड वाली इमेज को। तो आपको सिंपली क्या करना है, यहाँ पर एडिट वाला ऑप्शन मिल जाएगा, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना। अगर आप खुद के मोबाइल फोन की गैलरी से डालना चाहते हो इमेज को तो सिंपली यहाँ पर अपलोड इमेज के ऊपर क्लिक कर दीजिए, ठीक है। तो मैं सिंपली क्या करता हूँ इसके ऊपर क्लिक कर देता हूँ और जैसे आप इसके ऊपर क्लिक करोगे आपके मोबाइल फोन की गैलरी ओपन हो जाएगी और उसके अंदर जितने भी फोटोज है वो सभी के सभी यहाँ पर आ जाएगी। तो आप जिस भी फोटो को सेट करना चाहते हो उसको उसको सिलेक्ट कर लीजिएगा। यहाँ पर मैंने सेम ही मेरे कई सारी फोटोज है तो मैं इसमें से किसी के भी ऊपर क्लिक कर देता हूँ और इसके ऊपर जैसे मैं क्लिक करूंगा यहाँ पर आप देख सकते हैं फोटो जो है यहाँ पर आ, आ चुकी है। इस तरीके से आप क्या कर सकते हो, इस फोटो को एडजस्ट भी कर सकते हो, इसके ऊपर क्लिक करके इस तरीके से आप किसका करके और इसको एडजस्ट कर सकते हो। इसको एडजस्ट कर देने के बाद में सिंपली यहाँ पर देखिए सेव का एक ऑप्शन मिल जाएगा, तो सिंपली आपको सेव वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे आप इसके ऊपर क्लिक करोगे तो आपने जो अभी अभी फोटो को सिलेक्ट किया था वो फोटो आपके बैकग्राउंड कवर के रूप में यहाँ पर सेट हो जाएगी, ठीक है। जैसे ही सेट हो जाती है आपको सिंपली क्या कर देना है, नेक्स्ट का एक ऑप्शन मिल जाएगा, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। इसके ऊपर क्लिक कर देने के बाद में आप अगर कोई डिस्क्रिप्शन सेट करना चाहते हो अपने फेसबुक ग्रुप के लिए तो आप वो सेट कर सकते हो, जैसे कि मैं लिख देता हूँ। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने अपने फेसबुक ग्रुप के लिए एक डिस्क्रिप्शन रेडी कर दिया, ठीक है। आप इस तरीके से अपने हिसाब से कई सारा बड़ा डिस्क्रिप्शन आप सेट कर सकते हो। जैसे डिस्क्रिप्शन आप यहाँ पर डाल दो तो सिंपली यहाँ पर क्या करना है, नेक्स्ट का एक ऑप्शन मिल जाएगा, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। इसके ऊपर क्लिक कर देने के बाद में आप जो फर्स्ट पोस्ट करना चाहते हो अपने फेसबुक ग्रुप के ऊपर वो यहाँ से आप कर लीजिए। यहाँ पर आप जो भी लिखना चाहो उसको यहाँ पर लिख लीजिए। अगर आपको अभी पोस्ट नहीं करना है तो सिंपली बैक आ जाइए और यहाँ पर देखिए डन का एक ऑप्शन मिलता है, तो सिंपली आपको इसके ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे आप इसके ऊपर क्लिक करोगे आपका फेसबुक ग्रुप यहाँ पर सक्सेसफुली क्रिएट हो जाएगा। हमने अभी अभी फोटो को यहाँ पर अपलोड किया था वो यहाँ पर देखिए सेट नहीं हुई है, तो मैं क्या करता हूँ उसको एक बार रिफ्रेश कर लेता हूँ। जैसे मैं इसको रिफ्रेश करूंगा यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारे जो फोटो हमने बैकग्राउंड के रूप में यहाँ पर सिलेक्ट की थी वो हमारे सक्सेसफुल यहाँ पर आ चुकी है। अब देखिए फ्रेंड्स, ये जो हमने बनाया ना ये एक फेसबुक का पब्लिक ग्रुप है। इसका मतलब ये है कि कोई भी मेंबर अगर फेसबुक के ऊपर ये नाम को सर्च करता है तो मेरा ग्रुप भी वहां पर शो होने वाला है, ठीक है। और यदि आप अपने फेसबुक ग्रुप का नाम चेंज नहीं करते हो बहुत समय तक, बहुत लंबे समय तक अगर आप अपने फेसबुक ग्रुप का नाम यही रखते हो और उसको पब्लिक ही रहने देते हो तो आपका ये जो फेसबुक ग्रुप है हो सकता है गूगल के ऊपर भी लिस्ट हो जाए। आपने कई सारे फेसबुक के ग्रुप्स देखे होंगे, अगर आप सर्च करोगे गूगल के ऊपर तो गूगल गूगल के ऊपर किसी ग्रुप का नाम सर्च करने पर वो ग्रुप आ जाता है फर्स्ट पेज के ऊपर ही। तो ऐसे अगर आप चाहते हो तो आपको क्या करना है, अपने पेज का यहाँ पर जो अपना फेसबुक ग्रुप है उसका नाम आपको चेंज नहीं करना है, ऐसा ही रहने देना। और डिस्क्रिप्शन जो आप डालते हो उस डिस्क्रिप्शन को भी बिल्कुल भी चेंज नहीं करना और साथ में जो आपने बैकग्राउंड यहाँ पर डाला है इस बैकग्राउंड को भी चेंज मत कीजिएगा, ठीक है।
आपके हिसाब से आप देख लीजिएगा। और यहाँ पर देखिए अगर आप इनवाइट करना चाहते हो तो इसके ऊपर क्लिक कर दीजिए, अगर आप दूसरे इसकी बजाय कोई दूसरे ऐड करना चाहते हो तो इसके ऊपर क्लिक कर दीजिए, डिस्क्रिप्शन ऐड करने के लिए इसके ऊपर क्लिक कर दीजिए कर दीजिए, या फिर क्रिएट पोस्ट करना है तो इसके ऊपर क्लिक कर दीजिए। मुझे इसमें से कुछ भी नहीं करना, मैं सिंपली एक कट का एक ऑप्शन मिल रहा है, मैं सिंपली इसके ऊपर क्लिक कर देता हूँ, कंफर्म के ऊपर क्लिक कर देता हूँ और मेरा ग्रुप जो है यहाँ पर रेडी हो चुका है। यहाँ पर आप देख सकते हैं मेरे ग्रुप के अंदर अभी कोई भी पोस्ट नहीं है सिवाय मेरे यहाँ पर जो मैंने अभी अभी कवर फोटो यहाँ पर सेट किए, इसके अलावा यहाँ पर कोई भी पोस्ट यहाँ पर नहीं मिलेगी। अगर आपको कोई पोस्ट लिखनी है तो सिंपली इसके ऊपर क्लिक कर दीजिए, फोटो डालनी है फोटो के ऊपर क्लिक कर दीजिए, फीलिंग्स या फिर अनोनिमस पोस्ट, इस तरीके से आपको कई ऑप्शन दिए जाते हैं, फेसबुक ग्रुप्स के अंदर फीचर्स दिए जाते हैं। Don't worry, इसके ऊपर हमारे चैनल के ऊपर फुल टू वीडियोस अवेलेबल है। आपको सिंपली क्या करना है, मैंने आपको बता ही दिया है कि फेसबुक ग्रुप से रिलेटेड रिलेटेड पूरी प्लेलिस्ट चल रही है हमारे चैनल के ऊपर, आपको सिंपली वहाँ जाना है और जो भी वीडियोस आपको देखनी है वहाँ से वीडियोस को देख सकते हैं और अपने फेसबुक की नॉलेज को इंप्रूव कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स I hope आपको अच्छे से सब कुछ क्लियर हो गया होगा कि आप किस तरीके से फेसबुक के ऊपर अपना एक खुद का पब्लिक फेसबुक ग्रुप किस तरीके से क्रिएट कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स आपको वीडियो कैसी लगी, यदि वीडियो आपको अच्छी लगी तो इसे लाइक कीजिए और यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब कीजिए। वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद, आपका दिन शुभ हो।